संसद के शीतकालीन सत्र के दौरान मंगलवार 19 दिसंबर को लोकसभा की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्षी सांसदों ने एक बार फिर से हंगामा शुरू कर दिया। कुछ सांसद पीएम नरेंद्र मोदी की मॉर्फ तस्वीरें लेकर पहुँचे। इस पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने उन्हें चेतावनी दी। उनका कहना है कि सांसदों को इस तरह का बर्ताव अपेक्षित नहीं। इसके बाद लोकसभा से उनचास और सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया। अब तक संसद से 141 सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। नमस्कार, मेरा नाम है लता सिंह और आप देख रहे हैं Reporter Ji. संसद की कार्यवाही जैसे ही शुरू हुई, विपक्षी सदस्य हाथों में तख्तियाँ लेकर नारे लगाते हुए और प्रधानमंत्री का फोटो लहराते हुए आसन के सामने आ गए और नारेबाजी करते हुए हंगामा करने लगे। हंगामे के बीच ही प्रश्नकाल चलाने का अध्यक्ष ने प्रयास किया, लेकिन सभी जोर-जोर से नारे लगाने लगे। अध्यक्ष ओम बिरला ने सदस्यों को हंगामा न करने और नियमों से सदन की कार्यवाही चलते रहने का आग्रह किया, लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं सुनी। इस पर अध्यक्ष बिरला ने कहा कि ये सदन आपका है, सदन नियम और परिपाटी से चलती है। नियम आपने ही बनाए हैं, आपने ही कहा था कि सदन में तख्तियाँ लेकर नहीं आना है, तख्तियाँ लेकर आएँगे तो सदन नहीं चलेगी। मैं किसी सदस्य के खिलाफ कार्रवाई नहीं करना चाहता हूं, लेकिन सदन में मर्यादा बनाए रखना जरूरी है, क्योंकि सदन नियम और व्यवस्था से ही चलता है। पूरा देश सदन की कार्यवाही देख रहा है। देश का ये सर्वोच्च लोकप्रिय सदन है, लेकिन आप सदन की मर्यादा तोड़ रहे हैं, नियम से सदन को नहीं चलने दे रहे हैं और व्यवस्था तथा परंपरा को तोड़ रहे हैं। इसलिए मैं आपको अंतिम चेतावनी दे रहा हूं, आसन के सामने कोई सदस्य तख्तियाँ लेकर नहीं आए। ऐसी घटनाओं पर राजनीति दुखद है। हंगामा कर रहे विपक्षी सांसदों को चेतावनी देते हुए लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि ये दुख की बात है कि ऐसी घटनाओं पर राजनीति हो रही है। दूसरी ओर राज्यसभा सभापति जगदीप धनखड़ ने कहा कि कई सांसद जानबूझकर सदन की अवहेलना कर रहे हैं, जिससे कामकाज में दिक्कत आ रही है, इसलिए सांसदों को सस्पेंड किया जा रहा है। आपको बता दें कि संसद के शीतकालीन सत्र की कार्यवाही 22 दिसंबर तक चलनी है। पिछले हफ्ते बुधवार को संसद में चूक के मामले को लेकर विपक्ष के लगातार हंगामे की वजह से बानवे सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। मंगलवार को लोकसभा की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्षी सांसदों ने जबरदस्त हंगामा किया। कुछ विपक्षी सांसद नारे लगे तख्तियों और पीएम मोदी का मॉर्फ्ड फोटो के साथ सदन में पहुँचे। उसको लेकर लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने विपक्षी सांसदों को चेतावनी दी। उन्होंने कहा कि सांसदों का यह व्यवहार स्वीकार्य नहीं है। विपक्षी सांसद इस पर भी शांत नहीं हुए और हंगामा जारी रखा। प्रश्नकाल न चलते देख स्पीकर ने सदन की कार्यवाही स्थगित कर दी। वहीं लोकसभा में चेयर के अपमान करने वाले कई सांसदों को आज फिर से सस्पेंड कर दिया गया। इनमें कांग्रेस सांसद शशि थरूर, सपा सांसद डिंपल यादव और एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले का भी नाम शामिल है। आपको बता दें कि लोकसभा में विपक्ष के कुल 133 सदस्य हैं और अब तक चौरानवे सस्पेंड हो चुके हैं। इसी तरह राज्यसभा में विपक्ष के कुल पिचानवे सदस्य हैं और अब तक 46 सस्पेंड हो चुके हैं। मंगलवार को ही 40 लोकसभा और 8 राज्यसभा से सांसद सस्पेंड हुए। अब तक कुल 228 यानी कि दोनों सदनों के सदस्य में से 141 सांसदों पर एक्शन हो चुका है। इस तरह अब दोनों सदनों में विपक्ष के सतासी सांसद ही बच गए हैं।
कांग्रेस नेता मनीष तिवारी, कार्ति चिदम्बरम, शशि थरूर, बीएसपी निष्कासित नेता दानिश अली, एनसीपी की सुप्रिया सुले, सपा सांसद एसटी हसन, टीएमसी सांसद माला रॉय, सपा नेता डिंपल यादव और आम आदमी पार्टी के सांसद सुशील कुमार रिंकू भी सस्पेंड हो चुके हैं। इस विषय में जब लोकसभा से निष्कासित हुए एनसी चीफ फारूक अब्दुल्ला से पूछा गया कि लोकसभा की सुरक्षा का दायित्व लोकसभा सचिवालय का है, तो इस पर फारूक ने कहा कि पुलिस किसके अंडर में आती है। क्या हो जाता अगर केंद्रीय मंत्री आकर दो मिनट के लिए संसद की सुरक्षा पर बयान दे जाते। वहीं सांसदों के निलंबन पर अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि मोदी और सरकार को एक बात कहना है, इनके जहन में सवार हो गई है असुर की शक्ति, देव की शक्ति नहीं है इनमें। इनका अहंकार लोग देख रहे हैं। सत्ता में रहने का ये मतलब नहीं है कि आप अहंकारी बन जाएं। इस पूरी प्रक्रिया पर कांग्रेस सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री शशि थरूर का कहना है कि इतने सांसदों के निलंबन से एक बात तो स्पष्ट हो गई है कि वो लोग विपक्ष मुक्त लोकसभा चाहते हैं और वो राज्यसभा में भी कुछ ऐसा ही करेंगे। इसको देखते हुए हमें भारत के संसदीय लोकतंत्र के लिए श्रद्धांजलि लिखने शुरू करना चाहिए। अपने सहयोगियों के साथ एकजुटता दिखाते हुए मैं भी आज प्रदर्शन में शामिल हुआ। उन्हें बचे हुए सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है, जिसका मतलब है कि वो बिना किसी चर्चा के लिए अपने बिल पास कराना चाहते हैं। मुझे लगता है कि ये संसदीय लोकतंत्र के साथ विश्वासघात है। वहीं संसद से विपक्षी सांसदों को निलंबित किए जाने पर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि किस मुंह से संसद को लोकतंत्र का मंदिर कहेंगे ये लोग, जिस तरह से इन्होंने विपक्ष के साथ बर्ताव किया है, अगर अगली बार ये लोग आ गए तो संविधान खत्म हो जाएगा। इस विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.